Yellow Fungus के बारे में डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। ये देख सकते हो जी आप, Yellow Fungus ये फूड में लगी हुई है। इस Yellow Fungus को मुकोर सेप्टिक भी बोलते हैं। ये इनिशियली डेवलप होती है due to the presence of moulds. Moulds के कारण होती है जी, माउल्ड्स बोलते हैं फफूंदी को। ये एक टाइप ऑफ फंगी है, फंगी का ही एक प्रकार है माउल्ड्स, फफूंदी। ये भी फंगी होती है, इन्वायरमेंट में डेवलप हो जाती है। जैसे देखो ये दीवार में देख सकते हो जी, ये पपड़ी सी जमी हुई है, यही है फफूंदी, माउल्ड्स लग जाती है, इसके कारण हो सकती है ये Yellow Fungus. और जैसे आप ऑरेंज है जी, ये मान लो फ्रूट है, उसमें डेवलप हो रखी है, वाइट वाइट दिखाई दे रही होगी आपको, या फिर ये जो दिखाई दे रही है आपको ब्रेड पे लगी हुई है फंगस, मोल्ड्स, ये मोल्ड है जी, फफूंदी, ये Yellow Fungus में डेवलप हो जाती है, इसके कारण से भी हो सकती है जी Yellow Fungus. और क्या कारण होते हैं जी, ये कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट हो सकती है ये जी? आप अननेसेसरी फटीक हो रहा है आपकी बॉडी को, मतलब आपको थकान हो रही है तो आपकी बॉडी में डेवलप हो सकती है। रैसेस हो रहे हैं जी, रैसेस होते हैं रेड रेड से आपकी बॉडी पे निशान हो जाते हैं, या फिर गमोरिया टाइप हो जाती है गर्मी में जैसे, तब ये हो सकती है जी। बर्निंग सेंसेशन ऑन स्किन, आपकी त्वचा को ऐसे लगे जी जैसे आपकी त्वचा जल रही है, तो भी ये डेवलप हो सकती है, हो सकती है जी ये Yellow Fungus. एक जी अगर ह्यूमिडिटी का लेवल 30 टू 40% बिलो है तो भी Yellow Fungus डेवलप हो सकती है। ह्यूमिडिटी बोलते हैं जी आर्द्रता को, और आर्द्रता क्या होती है जी या ह्यूमिडिटी, ये होती है जी मॉइस्चर इन द एयर, जो हवा में मॉइस्चर होता है जी, पानी होता है, जब वो 30 टू 40% बिलो रहेगा तो ये हो सकती है। जैसे आपने देखा होगा जी सितंबर अक्टूबर में जो गर्मी होती है, लगभग अगस्त सितंबर में, तो वो बोलते हैं ना आप चिपचिपी गर्मी, उस टाइम पे आपका पसीना नहीं सूखता, चाहे कितना ही मतलब हवा कर लो कुछ भी कर लो, उसी टाइम पे उसमें क्या है कि एयर में जो मॉइस्चर है ज़्यादा होता है पानी, उसकी वजह से जी ये होता है। तो ह्यूमिडिटी का लेवल बिलो रहेगा थर्टी टू फोर्टी परसेंट तब भी डेवलप हो सकती है। और ये आपके इंटरनल ऑर्गन होते हैं आपकी बॉडी के अंग, उनको ये क्या है जी डैमेज कर सकती है, उन पर अटैक करती है Yellow Fungus, और जो आपकी बॉडी की इंटायर फंक्शनिंग है उस पर प्रभावित कर सकती है, उसको अफेक्ट कर सकती है। इसके कारण क्या है जी, पोटेंशियल कॉजेज, इसके कारण है जी prolonged use of steroids. Steroids होता है जी केमिकल, जैसे आप कोई भी दवाई ले रहे हो जी, मेडिसिन मान लो टैबलेट ले रहे हो गोली, उसमें कुछ केमिकल होता है जी स्टेरॉइड नाम का। अगर आप ऐसी दवाई ले रहे हो जिनमें स्टेरॉइड होता है तो आपको Yellow Fungus हो सकती है जी। अगर आप कंटेमिनेटेड इन्वायरमेंट में रह रहे हो, कंटेमिनेटेड का मतलब है जी दूषित पर्यावरण में रह रहे हो। अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़, आपको अगर डायबिटीज़ है जी तब भी हो सकता है। अनहाइजेनिक हैबिट्स, आपकी आदतें अनहाइजेनिक है, मान लो आप खाना खाने से पहले हाथ नहीं धोते हो, गंदा खाना खाते हो, तो तब भी हो सकता है जी। लेसर इम्यूनिटी, अगर आपकी बॉडी की जो प्रतिरोधक क्षमता है तब भी हो सकता है जी। और को मॉर्बिडिटीज है तब भी हो सकता है। अगर मान लो जी कोविड नाइन्टीन हुआ है किसी पर्सन को, तो उसके ट्रीटमेंट के लिए दवाई दी जाती है जिनमें स्टेरॉइड होता है और इम्यूनो सप्रेसेंट दिया जाता है। ये क्या होता है, आपकी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो वीक कर देता है। आपको कोविड नाइन्टीन है ये तो ठीक हो गया जी, लेकिन कुछ समय तक आपका जो बॉडी का इम्यूनिटी है, मतलब प्रतिरोधक क्षमता है, रोगों से लड़ने की जो आपकी क्षमता है बॉडी की, शरीर की, वो कमज़ोर हो जाती है। तो इसकी वजह से भी ये हो सकता है जी। सिम्टम क्या है जी, लक्षण क्या है जब हो जाता है तो वेट लॉस हो सकता है जी, आपका वजन कम होने लगता है बॉडी का। रिड्यूस एपेटाइट, आपकी भूख कम हो जाती है जी। लेथार्जी, आपकी बॉडी में आलस्य डेवलप हो जाता है, आलस्य लगने लगता है आपको। तो ये कॉमन सिम्टम है कुछ Yellow Fungus से। अगर मान लो जी इसे टाइम पे डिटेक्ट नहीं किया गया, अगर पता नहीं लगाया गया कि आपको किसी पर्सन को डिटेक्ट नहीं किया गया कि इसको Yellow Fungus है, तो सिम्टम मोर सीवियर भी हो सकते हैं जी, ज़्यादा ज़्यादा खतरनाक हो सकते हैं। जैसे पस लीकेज हो सकता है, संकन आइज, आपकी आंखें क्या है जी अंदर की तरफ धंस सकती हैं, और ऑर्गन फेलियर हो सकते हैं जी आपकी बॉडी के। और slow healing of wounds, wounds का मतलब है जी घाव, आपके जो घाव मान लो चोट लगी है बॉडी पे, वो बहुत ही ज़्यादा दिनों में ठीक होगी, कम मतलब बहुत लंबे समय में भरेगा आपका घाव। या फिर नेक्रोसिस हो सकता है जी। नेक्रोसिस का मतलब है जी cells in the living tissue die permanently, जो आपके लिविंग टिश्यू होते हैं जी उसमें जो सेल्स होती हैं बॉडी की वो परमानेंटली मर सकती हैं। नेक्स्ट है जी ट्रीटमेंट, इसके इलाज क्या है जी। ट्रीटमेंट है जी, अभी एक ही इलाज है इसका, जो ब्लैक फंगस के लिए इंजेक्शन दिया जाता है ना, हमने जब ब्लैक फंगस पढ़ा था तो एम्फोटेरिसिन बी नाम का इंजेक्शन दिया जाता है, तो यही एक दवाई है जी, ये एक एंटी फंगल ड्रग है, मतलब फंगल को, फंगी को मारने के लिए आपकी बॉडी में इंजेक्शन लगाया जाता है, किसी को हो जाता है तो। नेक्स्ट है जी प्रिवेंशन, कुछ इसके बचाने के क्या उपाय हो सकते हैं जी। मेंटेनिंग हाइजीन, हाइजीनिक कंडीशन रखो जी, साफ सुथरे रहो, हाथ अच्छे से धो। और जो स्टेल फूड है, स्टेल फूड का मतलब है जी बासी खाना, बासी खाने को कभी मत खाओ। Keeping the humidity in the room in in check, आपके रूम में ह्यूमिडिटी कैसी है, आर्द्रता कैसी है, उसको चेक करते रहो जी। नेक्स्ट है जी ब्लैक फंगस, ब्लैक फंगस पढ़ लेते हैं जी थोड़ा रिवाइज ब्रीफली, हमने पढ़ा हुआ है। इसको मुकोरमाइकोसिस भी बोलते हैं जी, ब्लैक फंगस को एक बीमारी है, डिसीज। ये भी माउल्ड्स के कारण होती है जी, फफूंदी के कारण, फंगी के कारण, फंगी एंड फंगल डिसीज है ये, फंगी के कारण होती है, या माउल्ड्स, माउल्ड्स के कारण फंगी डेवलप होती है जी। या इसे जिगोमाइकोसिस भी बोलते हैं जी, तो ये नया नाम है, ये पढ़ लेना आप, जिगोमाइसिस या मुकोरमाइसिस या जिगोमाइसिस या ब्लैक फंगस। ये जनरली जी जैसे आप सांस लेते हो, सांस के कारण मोल्ड से जो फफूंदी आपके सांस के अंदर बॉडी में चली जाती है, या फिर आप कंटेमिनेटेड फूड खाते हो, प्रदूषित खाना खाते हो, या फिर क्या होता है जी जो आपको ओपन वाउंड है, जैसे आपको कोई चोट लग गई तो चोट में क्या है जी ये मोल्ड से फफूंदी डेवलप हो सकती है, जिसे बोलते हैं मुकोरेल्स। मुकोरेल्स के माउंट माउल्ड क्या है जी फफूंदी टाइप डेवलप हो सकती है आपकी घाव पे, तब भी आपको क्या है जी ब्लैक फंगस हो सकती है। तो घाव को ढक के रखें, ओपन ना छोड़ें या दवाई लगा के रखें।
नेक्स्ट है जी वाइट फंगस। ये वाइट फंगस को कैंडिडियासिस भी बोलते हैं, कैंडिडियासिस। ये ये भी फंगल इन्फेक्शन है, फंगी से ही होती है। जैसे कोरोना हो जी, कोविड नाइन्टीन है जी, कोरोना वायरस से होता है, टीबी बैक्टीरिया से होता है, ऐसे ये ये फंगी से होती है जी ये डिसीज़। और ये यीस्ट नाम की फंगी है जी, एक फंगी का ही टाइप है यीस्ट, उससे होती है, या फिर उस फंगी का नाम है जी कैंडिडा, कैंडिडा भी बोल सकते हो। तो इसी की वजह से कैंडिडा फंगी के कारण होती है, इसीलिए वाइट फंगस को कैंडिडियासिस भी बोलते हैं। तो यही था जी इस लेक्चर में बस।